Hello friends, welcome to study news. आज मैं आपको arun grah के बारे में बताऊंगी, जिसे Uranus Planet भी कहते हैं। Uranus भी नेपच्यून की तरह ही एक गैसीय प्लेनेट है। ये हमारे सौरमंडल का सातवां ग्रह है। यहाँ पर आप Uranus के एटमॉस्फेयर के बारे में जानेंगे, इसकी संरचना और इसकी खोज किसने की और इसका रोटेशन धरती से कैसे अलग है, ये सब जानेंगे इस वीडियो में। So let us start. Uranus हमारे सौरमंडल का सातवां ग्रह है। व्यास के आधार पर यह सौरमंडल का तीसरा बड़ा और द्रव्यमान के आधार पर चौथा बड़ा ग्रह है। Uranus एक गैसीय प्लेनेट है, इसलिए पृथ्वी से तिरसठ गुना बड़ा आकार होने के कारण भी पृथ्वी से केवल चौदह गुना भारी है। इसका गुरुत्व लगभग पृथ्वी के समान है और इसका पलायन वेग 22 किलोमीटर प्रति सेकंड है। Uranus पृथ्वी से इतना दूर है कि इसका प्रकाश पृथ्वी तक बहुत कम ही पहुंचता है। इसके कारण प्राचीन विद्वानों ने कभी भी इसे ग्रह का दर्जा नहीं दिया और इसे एक दूर टिमटिमाता तारा ही समझा। Uranus Planet की खोज William Herschel ने 13 मार्च 1781 में की थी। Uranus telescope से खोजे जाने वाला पहला ग्रह था। ये जर्मन थे, लेकिन 19 वर्ष की उम्र में वे Germany छोड़कर Britain में आ बसे थे। Frederick William Herschel एक खगोलशास्त्री और संगीतकार थे। इन्होंने ही Uranus Planet की खोज की थी। इन्होंने इसके अलावा Uranus के दो सैटेलाइट और शनि के भी दो सैटेलाइट की खोज की थी। 1805 में William Herschel ने दूरबीन की सहायता से अंतरिक्ष का अध्ययन किया तो ज्ञात हुआ कि ब्रह्मांड मात्र सौरमंडल तक ही सीमित नहीं है। सौरमंडल आकाशगंगा का एक अंश मात्र है और 1816 में इन्हें नाइट की उपाधि प्रदान की गई थी। Uranus के एटमॉस्फेयर में जुपिटर और सैटर्न की तुलना में बर्फ़ की मात्रा काफ़ी अधिक है। Uranus Planet में पानी के बर्फ़ के अलावा अमोनिया और मीथेन गैसों की भी बर्फ़ पाई जाती है। इसलिए कभी-कभी एस्ट्रोनॉमर्स इस प्लेनेट को आइस गैस जायंट के नाम से भी बुलाते हैं। सौरमंडल के सारे प्लैनेट्स में से Uranus का वायुमंडल सबसे ठंडा है। Uranus का मिनिमम टेम्परेचर माइनस फोर्टी नाइन केल्विन देखा गया है। इस ग्रह में बादलों की कई परतें देखी गई हैं। एस्ट्रोनॉमर्स का मानना है कि नीचे पानी के बादल हैं और इस ग्रह के सबसे ऊपर मीथेन गैस के बादल हैं।
यह भी माना जाता है कि यदि किसी प्रकार Uranus के बिल्कुल बीच जाकर इसका केंद्र देखा जा सकता तो वहाँ भी बर्फ और पत्थर पाए जाते। हमारे सौरमंडल में चार गैसीय प्लेनेट हैं। इन्हें गैस जायंट के नाम से जाना जाता है। इनमें मिट्टी पत्थर की बजाय गैस की मात्रा अधिक है और इन प्लैनेट्स का आकार भी काफ़ी बड़ा है। चार गैसीय प्लेनेट Uranus, नेपच्यून, जुपिटर और सैटर्न है। इनमें से Uranus और नेपच्यून की बनावट काफ़ी मिलती जुलती है। Uranus के रोटेशन की बात करें तो Uranus प्रत्येक 84 ईयर्स में सूर्य का एक चक्कर लगाता है। इसकी सूर्य से औसत दूरी लगभग तीन अरब किलोमीटर है और इसका व्यास इक्यावन हज़ार आठ सौ किलोमीटर है। अपने अक्ष पर पूरब से पश्चिम दिशा में अथवा क्लॉकवाइज चक्कर लगाता है। इसका रोटेशन टाइम 10 आवर्स 48 मिनट है और इसका औसत घनत्व लगभग 1.3 ग्राम बाई क्यूबिक सेंटीमीटर है। Uranus का अक्षीय झुकाव 98 डिग्री है, इसलिए इसकी घूर्णन धुरी सौरमंडल तल के साथ करीब करीब समानांतर है, इसलिए इसे फ्लैटर प्लेनेट भी कहते हैं। Uranus क्लॉकवाइज घूमता है और हमारी धरती एंटी क्लॉकवाइज घूमती है। Uranus एक डोलती लुढ़कती गेंद की तरह परिभ्रमण करता है। इसके इंटरनल स्ट्रक्चर को देखें तो Uranus विभिन्न प्रकार के बर्फ़ों से बना हुआ है, जैसे कि वाटर, अमोनिया और मीथेन। Uranus के मेनली तीन लेयर हैं। कोर में रॉक है जो सिलिकेट और लोह निकेल का बना है। मेंटल में वाटर, अमोनिया और मीथेन के आइस हैं और इसके एटमॉस्फेयर में हाइड्रोजन और हीलियम गैस हैं और मीथेन गैस भी होते हैं और इसका अपर लेयर बिल्कुल क्लाउडी है। Uranus का इंटरनल टेम्परेचर काफ़ी लो है। नेपच्यून जो कि आकार और संरचना में Uranus के समान है, फिर भी इसकी सतह का तापमान माइनस दो सौ अठारह डिग्री सेंटीग्रेड है, जो Uranus को सौरमंडल में सबसे ठंडा प्लेनेट बनाता है। Uranus के अब तक 27 उपग्रह ही ज्ञात हैं। इन सैटेलाइट्स के नाम को शेक्सपियर और अलेक्जेंडर पोप की कृतियों के पात्रों से चुना गया है। Uranus के फाइव इम्पोर्टेंट सैटेलाइट्स हैं।
मिरांडा, एरियल, एम्ब्रियल, टाइटेनिया और ओबेरान। इन सैटेलाइट्स में सबसे बड़ा सैटेलाइट टाइटेनिया है, जिसकी त्रिज्या लगभग 788 किलोमीटर है और Uranus का फाइडेलिया सबसे छोटा सैटेलाइट है। Uranus के चारों तरफ पांच बहुत धुंधले छल्ले पाए जाते हैं। इनका नाम अल्फ़ा, बीटा, गामा, डेल्टा और एप्सिलॉन है, लेकिन अब इनके ज्ञात छल्लों की संख्या 10 हो गई है। तो ये थी arun grah के बारे में पूरी जानकारी। आई होप आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। मैं आपके लिए और भी एस्ट्रोनॉमी रिलेटिव वीडियो लाती रहूँगी। So have a nice day.